सर, मेरे प्रॉस्पेक्ट्स पूछते हैं कि bada business की जो PRODUCTS है उसकी मार्केट में कितनी Acceptability है, इन PRODUCTS को कितने लोग कंज्यूम करते हैं, बाई करते हैं, खरीदना चाहते हैं।
रेलेवेंट क्वेश्चन है, bada business के प्रोडक्ट की मार्केट में क्या Acceptability है। पहला चीज, मार्केट में Acceptability एक huge total addressable market size के अंदर से निकल के आती है। मार्केट में Acceptability को अगर आपको देखना हो तो आपको इंडिकेटर्स चेक करने चाहिए। एक है रेफरल रेट। आज तक हमने टेलीविजन पे ऐड नहीं करी, अगर किया भी है तो टेलीविजन ने खुद ही हमारे को प्रमोट किया है, न्यूज़ चैनल्स ने हमें प्रमोट किया है, हमने जाकर के कभी मीडिया बाय नहीं किया वहाँ पे। सो पहला चीज़, हमारी ग्रोथ कैसे हुई है, ये रेफरल रेट से हुई है। दूसरा होता है वीडियो कंजम्पशन रेट। हमारे यहाँ वीडियोस कितने कंज्यूम किए जाते हैं, सारे कोर्सेज पे वीडियो कंजम्पशन रेट टोटल पूरे देश में सारी एडटेक कंपनीज में हम हमेशा टॉप 5% कैटेगरीज में रहे हैं। अगर 100 एडटेक कंपनी है तो हम टॉप 5 में हमेशा रहे हैं। 100 में से टॉप 5 बोल रहा हूं मैं आपको। और एक्चुअली टॉप 5 मैंने आपको बहुत ब्रॉड नंबर दिया है। हम हमेशा टॉप 3%, टॉप 2% में रहे हैं क्योंकि हमारा वीडियो कंजम्पशन रेट हाईएस्ट रहा है। इसके बाद आता है तीसरा, एवरेज वीडियो हिट रेट। जितने वीडियो डालते हो, नंबर ऑफ व्यूज से उसको डिवाइड करते हो तो आपको एवरेज वीडियो हिट रेट मिल जाता है। हाँ, इसके अलावा आता है आपका एवरेज व्यू ड्यूरेशन। कोई भी वीडियो को अगर 50% से ज़्यादा समय तक देखा जा रहा है तो वो वीडियो को सुपर हिट माना जाता है, एवरेज 50% से ज़्यादा। हाँ, क्योंकि कई लोग वीडियो शुरू करके बंद कर देते हैं बीच में, तो एवरेज कम हो जाता है। ये सारे केपीआई के कारण पता चलता है। तो हमारी, हमारी मार्केट में Acceptability इसीलिए ज़्यादा है क्योंकि एज ए ट्रेनिंग इंडस्ट्री हम लोग बाय फार नंबर 1 है। तो Acceptability इसीलिए ज़्यादा है क्योंकि हम वॉइस ऑफ कस्टमर, जिसको बोलते हैं वीओसी, यानी कि कस्टमर सिग्नल देता है, हम उसको कैप्चर करते हैं और एक महीने के अंदर नया कोर्स लेकर के आते हैं इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स के साथ में। तो एक जीरो इन्वेंट्री BUSINESS है जिसमें कोई एडिशनल एक्सपेंस हमारे चैनल का नहीं होता है, क्योंकि वो सब इन्वेंट्री हमने बिल्ड किया है। इन्वेंट्री बिल्ड करने की कॉस्ट हमारी अपनी है, ये हमारे IBC की नहीं है, चैनल पार्टनर्स की नहीं है, मास्टर माइक्रो फ्रेंचाइजीज की नहीं होती है। सो, इसीलिए मार्केट में Acceptability को टेस्ट कर करके ही हमने PRODUCTS को लॉन्च किया है। मैं हमेशा मार्केट में सबसे आगे रहना चाहता हूँ, हमेशा चाहता हूँ कि मेरा कॉम्पिटिशन कभी मुझे देख ही ना पाए, क्योंकि जो मेरा कॉम्पिटिशन, जो मैं कल करता था ना, वो मेरा कॉम्पिटिशन आज करता है। जो मैं आज कर रहा हूँ ना, वो कल करेंगे, और जो मैं कल करने वाला हूँ वो उन्होंने भी सपने में सोचा नहीं है। तो मैं अपने कंपटीशन से हमेशा कई कदम आगे चलता हूँ और इसीलिए हमारी मार्केट में Acceptability ज़्यादा रहती है। मैं हमेशा कोशिश करता हूँ हर महीने कुछ नए ऐसे PRODUCTS ला करके लॉन्च करूँ जिससे मार्केट में हमेशा हंगामा बना रहता है।